हेलो एन इस स्टुडेंट वेलकम बैक टूदा चैनल जितेंदर आरे क्लासिस जैसा कि आप जानते हैं कि आपका रिजल्ट जो है 14 तारिक को जो है आ गया है रिजल्ट से रिलेटेड कुछ और जानकारी भी है इस वीडियो में आपको मिलेगी और पूरी प्रोसेस आपको बत जैसे आपने यह जो है आपने टाइप कर लिया तो यहां देखेंगे जो सबसे पहला आपके पास आप्शन आ रहा है आप क्या करेंगे उसी को क्या कर देंगे क्लिक जो है कर देंगे और यहां जैसे ही आप देखेंगे आपका पब्लिक एग्जामिनेशन रिजल्ट जो है वो देखिए शो हो रहा है यह आपका पब्लिक एग्जामिनेशन रिजल्ट रिजल्ट डिकलेरड 14 जनवरी 2022 और यह क्या है आपका जो रिजल्ट है सेकेंडरी 10 और 12 दोनों ही क्लासिज का निकला है अक्टूबर नवंबर 2021 का सेशन जैसा हमने बताया था आपको कि मार्क शी अगे चैक रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका इस तरीके से इंटरफेस जो है ओपन होके आएगा और आप इसमें क्या है अपना enrollment number type कर देंगे जो भी आपका i card पर roll number है और यहाँ पर आप क्या करेंगे capture भर देंगे और उसके बाद क्या कर देंगे आप अपना submit जो है इसके अंदर कर देंगे और इस तरीके से आपका क्या है result आजाएगा लेकिन अब result तो चलो ठीक है आजाएगा आपका उसके साथ कुछ जरूरी चीज़े है जिनके बारे में हमें बात करनी है देखिए आप में से बहुत सारे भाईयों के साथ result में problem है उसके बारे में कोई बात नहीं करता है तो सीध के साथ SYC बहुत सारे बच्चे हमसे पूछ रहे थे SYCT और जो है आपका cross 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 इस टाइप के जो है options है इसके लिए हम detailed video बनाएंगे लेकिन जो है आपको इसमें एक चीज हम बताते हैं कि अगर आपके पास यह problems आ रही है तो आप सबसे पहले क्या कीजिए देखिए पहला option आपके पास है Revaluation या Rechecking का option इसमें आने वाला है Revaluation या Recheck उसमें जैसे ही आप अगर आपको लगता है आपने paper अच्छा करा है आप Revaluation Recheck कराईए इसका 300 रुपे से लेके आपका 800 रुपे इसके लिए भी हमने detailed video बना रखा है आप इसको जरूर देखिए कि आपका जो है क्य पेपर की sheet भरी थी और बहुत सही paper दिया था तो आप इसको और अगर आपको यह भी लगता है 20 या 25 नंबर आपके आने वाले थे और आप 33 अराम से ला सकते थे तो भी आप क्या है Rechecking जरूर कराईए क्योंकि अब की बार जो आपका result है उसमें हो सकता है checking में कुछ गड़ हो जाएगा और फरवरी एंड तक आपके हाथ में क्या आ जाएगा result आ जाएगा तो दूसरा option यह है कि जो भी आपके subject रहे ऑन डिमांड आप भर दीजिए और देखिए तीसरा क्या है आपका तीसरा जो है आप अपरेल 2022 की फीस्ट चल रही है अब बच्चे कंफ्यूज है है कि वो ऑन डिमांड के लिए भर है या अपरेल 2022 के लिए तो आप उसके लिए भी क्या है examination फीस भर दीजिए क्योंकि उसकी last date क्या है आपके 31 जनवरी है तो आपके पास सबसे best तरीके यही चल रहे हैं देखिए अगर आप तीनों चीज भी apply कर देते हैं तो उसका क्या benefit ह रिवैल्येशन और रिचेक आपका मालिया हो गया इसका लगबग एक महीने के अंदर रिजल्ट आजाएगा अगर आप पास हो जाते हो तो यह दोनों option में पेपर देने जाओ मत तो आपका वो ही रिजल्ट final माना जाएगा अब हम second चलते हैं on demand वाला कि अगर आपने क्या अगर आप इन दोनों options में नहीं पास हो पाते हो तो आप April 2022 के paper दे के आजाएए तो सबसे best option यही होती है आप तीनों के लिए जो है try कीजिए और mark sheet आपको जो है अब हम बात कर लेते हैं यह जो student हमारे जो pass होंगे तो इनकी mark sheet एक मंत के बाद मिलने वाली है और वो कहां से यानि कि जो original mark sheet है वो कहां से मिलेगी study center से regional center से और noida headquarter से तो यहां से या तो by post आपके पास आएगी और या फिर आपका क्या है by hand आप यहां पर जिसके पास जो भी पड़ता है वहां से आप क्या कर सकते हो इनको receive कर सकते हो by hand खुद personally जाके ले सकते हो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपका result भी अच्छा है होगा बाकी detailed वीडियो आपकी problems के बारे में बाद में बताएंगे comment box में जो भी आपके result में problem आईए जरूर बताईए हम उसका solution 100% बताएंगे और next वीडियो का wait कीजिए उसमें सारी चीजे आपकी clear होने वाली है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को क्या कीजिए सब्सक्राइब कर लीजे चैनल पर फर्स टाइम है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ठैंक्स गैज